हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। क्लास इलेवेंथ यदि हम फिजिक्स की बात करें बच्चों तो चैप्टर सेकेंड चल रहा है, जिसमें आज का हमारा जो टॉपिक है एक समान त्वरित गति के लिए गति का प्रथम समीकरण। बच्चों एक समान त्वरित गति क्या कहलाएगा? मान लीजिए आपको पहले पता होना चाहिए त्वरण, कि वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। मतलब समय के साथ कितना वेग में परिवर्तन होता है वो त्वरण है। अब एक समान त्वरित गति मतलब उसमें एक समान त्वरण है, यानी कोई वस्तु गति कर रहा है तो उसमें एक समान त्वरण है। एक समान त्वरण क्या कहलाता है कि समान समय अंतराल में वेग में समान परिवर्तन हो। समझिएगा, एक समान त्वरण क्या कहलाता है कि समान समय अंतराल में वस्तु के वेग में समान परिवर्तन होता है तो आपका एक समान त्वरण कहलाता है। यानी जैसे मान लीजिए जो 10 सेकेंड में वेग बदलाव होगा, अगले 10 सेकेंड में वही वेग बदलेगा, ठीक है, फिर से अगले 10 सेकंड में वही वेग बदलेगा, यानी समान समय अंतराल में समान वेग में परिवर्तन होगा तो आपका एक समान त्वरण होगा। मतलब कोई वस्तु गति कर रहा है तो उसमें एक समान त्वरण है। जैसे मैं यहाँ पे कहता हूं एक बिंदु हमारा ए है बच्चों और दूसरा बिंदु हमारा यहाँ पे बी है, ठीक है। यहां से मान लीजिए कोई वस्तु गति करना चाहता है और कहां तक, बी तक गति करना चाहता है, तो यहाँ पे जो प्रारंभिक स्थिति है बच्चों, तो जब वस्तु स्थिर रहता है तो वहां पर टाइम कितना होगा, मान लीजिए जीरो होगा, और वस्तु का वेग वी नॉट कर लेते हैं, ठीक है। अब यहां से यहां तक जाने में मैं मान के चलता हूं ये टी वन था, यहां पे जाने में टी टू भी हो सकता है, या कि जीरो समय था, यहां तक जाने में टी समय लगा। इस स्थिति में बच्चों, इस स्थिति में जो वेग है वो आपका भी हो गया। मतलब कोई वस्तु गति कर रहा है, एक समान त्वरण है। जब यहां से यहां पर ये गति कर रहा होता है तो त्वरण एक समान है बच्चों, एक समान त्वरण से गति कर रहा है, यानी ए से बी तक जा रहा है तो एक समान त्वरण गति कर रहा है। प्रारंभ में उसका जो वेग है वी नॉट है और फिर टी समय में उसका वेग भी हो जाता है, यही चीज है। तब इस वस्तु में वेग में परिवर्तन होगा और वेग में परिवर्तन होगा तो वस्तु का त्वरण उत्पन्न होगा। वस्तु का त्वरण, तो यहां पे लगाएंगे वस्तु का त्वरण, वस्तु का त्वरण, ठीक है। और त्वरण एक समान है, पहले ही बता दिया गया क्वेश्चन में ही कि एक समान त्वरित गति के लिए वस्तु का त्वरण क्या होता है बच्चों, वेग में परिवर्तन, वेग में परिवर्तन, वेग में परिवर्तन बटे समय अंतराल। प्रथम समीकरण मात्र तीन मिनट का है, नीचे समय अंतराल। अब थोड़ा सा इसको समझाना इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि पूरा बेसिक हम नहीं समझाएंगे तो आपको चीजें क्लियर नहीं हो पाएगी। यानी समय के साथ कितना वेग में परिवर्तन होता है वो आपका कहलाता है बच्चों वस्तु का त्वरण। अब वेग में परिवर्तन मतलब अंतिम वेग, वेग में परिवर्तन कैसे निकाला जाता है कि अंतिम वेग आपका भी है तो अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग। फिर बच्चों समय अंतराल यानी समय का अंतर कितना हुआ, तो अंतिम समय टी है और प्रारंभ में समय जो है जीरो रहा होगा, ये तो क्लियर है, कोई बदलाव नहीं होगा। यानी जो हमारा अंतिम वेग है v, प्रारंभिक वेग v नॉट, इसको हमने कर दिया वेग में परिवर्तन, और समय अंतराल अंतिम समय टी है और प्रारंभिक समय यहाँ पर ज़ीरो रहा होगा तो टी माइनस ज़ीरो कर दिया बच्चों। अब इसके अगले स्टेप में देखिएगा, ए बराबर आपका रहेगा v minus V naught upon T, क्या हो जाएगा v v minus V naught upon T. अब इसको पक्षांतर कर दें बच्चों तो कितना हो जाएगा A T equal V minus V naught, और जब we not को भी पक्षांतर करेंगे तो आ जाएगा V naught plus A T equal V. हाँ, यही आपका प्रथम समीकरण है, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं v बराबर V naught plus A T. ठीक है, ये आपका पहला समीकरण आ गया। बस यही गति का पहला समीकरण है। बिल्कुल बताया था ना, तीन मिनट का समय रहता है, ज्यादा है ही नहीं इसमें कुछ। गति का जो प्रथम समीकरण है मात्र तीन मिनट का बच्चों, कुछ है ही नहीं। फिर समझिएगा कि माना कोई वस्तु एक समान त्वरण से गतिमान है, एक समान त्वरण होगा। टी जब जमे समय जो है ज़ीरो है तो उसका कुछ प्रारंभिक वेग होगा we not, और जब कुछ समय बीता मतलब टी समय पश्चात उसका अंतिम वेग कितना हो गया, वी हो गया। इस स्थिति में वस्तु में त्वरण उत्पन्न होगा, वेग में परिवर्तन हुआ तो वस्तु में त्वरण उत्पन्न होगा, और त्वरण क्या कहलाता है, वेग में परिवर्तन बटे समय अंतराल। तो मैंने फार्मूला लगा दिया, खत्म कहानी। कभी-कभी ऐसा भी समीकरण सिद्ध करने को आ जाता है, सिद्ध कीजिए v बराबर v बराबर u plus A T. तो यहाँ पे बच्चों, यहाँ पे आपको ध्यान देना पड़ेगा कि जो आपका u है ये प्रारंभिक वेग है, u क्या है, वो प्रारंभिक वेग है, ठीक है, और बच्चों v जो है वो अंतिम वेग है। कभी-कभी क्वेश्चन दे देता है, फिर लोगों के मन में कंफ्यूजन आ जाता है कि सर ने तो ऐसा कराया ही नहीं है, सर ने तो करा दिया कि v naught, v naught equal v plus A T, ये सॉरी v बराबर हो जाता है ना, v बराबर v naught plus A T, ये चीज आपने पढ़ा। तो प्रारंभिक वेग यहाँ पर v naught है, यहाँ पर प्रारंभिक वेग u है। भाई नाइन्थ में ही u दे के रखा रहता है, तो फिर आपके मन में कंफ्यूजन आ जाएगा। और बच्चों यदि आप चैनल पे पहली बार आए, अभी तक नोट्स नहीं लिए तो नोट्स जरूर ले लें प्रॉपर उस तैयारी करने के लिए। कंटेक्ट नंबर मेरा आप नोट कर लो, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये मेरा पर्सनल नंबर बच्चों, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ठीक है। इस नंबर पर आप जुड़े, व्हाट्सअप करें, सारा डिटेल दे दिया जाएगा। इसी तरीके से हैंड रिटन नोट्स दिए जाते हैं। अब जैसे मान लीजिए यही नोट्स है, अब इस नोट्स को मैं मान लीजिए फोटो कॉपी या कि मान लीजिए पीडीएफ बना के दे दूँगा, तो कुछ बच्चों को उनमें डाउट रहता है कि सर जो अभी आप रिसेंट पढ़ाएँ तो वही क्या होता है, लिख के पढ़ाया जाता है। अब हर बार लिखेंगे यार तो कलर थोड़ा सा मिसमैच तो हो ही जाएगा, वही कलर तो सेम नहीं रहेगा। तो आप परेशान मत होना कि सर वहां पे रेड कलर से लिखे थे, इसमें तो ग्रीन कलर है, क्या बताएं सर समझ में नहीं आ रहा है, कलर चेंज है। तो इससे आपको परेशानी नहीं होना है। मात्र छोटा सा अमाउंट लगता है हंड्रेड रुपीज, लेकिन प्रॉपर रूप से नोट्स दिए जाते हैं। मैं गारंटेड कहता हूं कि यदि आप एक बार नोट्स से पढ़ाई करेंगे तो आपके बेहतर नंबर आएंगे। बाकी चैनल में फ्री ऑफ कॉस्ट तो चल ही रहा है, आप बेहतर रूप से पढ़ते रहिए। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।